हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। तो आ चुका हूँ मैं एक नई वीडियो के साथ में आप लोगों के पास में। तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि बेस्ट फ़ोन्स आपको दस हज़ार रुपये के अंदर मैं आपको बेस्ट यहाँ पे बताने वाला हूँ। तीन फ़ोन्स यहाँ पे बताऊँगा, ज़्यादा मैं आपको है ना कंफ्यूज नहीं करूँगा ज़्यादा फ़ोन बता के कि आपको कौन सा लेने वाला है। मैं और ये साथ ही साथ मैं सारे बेस्ट ही बताने वाला हूँ, कोई ऐसा नहीं है कि पहले मैं थोड़ा वीक बताऊँगा उसके बाद थोड़ा हाई बताऊँगा। सारे मैं बेस्ट आपको बताने वाला हूँ। आप इनमें जो आपको ज़्यादा जिसमें ज़्यादा अच्छी लगे ना चीज़ें वो आपके हिसाब से आप ले सकते हो। मैं किसी में बैटरी ज़्यादा मतलब आपको अच्छी मिलने वाली है, किसी में कैमराज आपको अच्छे मिलने वाले हैं, तो उसमें आप कंपैरिजन करके आप देख सकते हो कि आपको कौन सा अच्छा मिलने वाला है, आपको आपके हिसाब से कौन सा अच्छा आपको लगता है वो आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो। मैं आपको तीन बेस्ट यहाँ पे बताने वाला हूँ दस हज़ार के अंदर। और यहाँ पे अगर आप और भी इनमें ना कार्ड वगैरह लगा लेते हो, आपके पास कोई डिस्काउंट अगर कार्ड है वो लगा लेते हो, और अगर आप दूसरा नया मतलब नहीं खरीदते हो किसी और से ले लेते हो, तो आपको दस हज़ार के अंदर काफ़ी अच्छा ये डील मिलने वाली है। दस हज़ार से नीचे ही वो मिल जाएगा अगर आप कार्ड वगैरह लगाते हो। तो मैं आपको तीन फ़ोन्स यहाँ पे बता देता हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो हम तीन फ़ोन में आपको बताऊंगा, कैमराज के अंदर मैं आपको बैटरी भी के अंदर बताऊंगा, सारे फ़ोन्स आपको मैं बताऊंगा। और और साथ ही साथ मैं आपको न्यू लॉन्च फ़ोन्स के बारे में भी बताऊंगा, पुराने फ़ोन्स के बारे में नहीं बताऊंगा जो अभी हाल ही में लॉन्च हुए हैं उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हम मैं बात कर लेता हूँ अपने पहले फ़ोन के बारे में। तो हमारा पहला फ़ोन है टेक्नो की तरफ से, टेक्नो स्पार्क एट प्रो। ये आपको दस हज़ार के अंदर ही आपको मिल जाता है और डिस्काउंट वगैरह लगाओगे तो और भी आपको ये नीचे यहाँ पे मिल जाएगा। इसके कार्ड वगैरह अगर आपके पास हैं तो वो कार्ड लगा के आप कभी ऑफर्स में अगर लेते हो तो आपको और भी इस पर डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इसकी इसके अंदर आपको ना सिक्स पॉइंट एट की डिस्प्ले मिलती है, फोर्टी एट मेगा पिक्सल का कैमरा मिलता है, फोर सिक्स जी बी तक की रैम आपको मिलती है, हीलियो का जी एटी फाइव मिलता है, पाँच हज़ार एम एच की आपको बैटरी मिलती है। अब थोड़ी सी और डिटेल में बात करूँ तो ये फ़ोन आपको फाइव जी नहीं मिलने वाला है, वैसे भी फाइव जी इंडिया में अब तक कोई काम नहीं है। और ये 2021 में लॉन्च हुआ था, दिसंबर के अंदर उनतीस तारीख को ये लॉन्च हुआ था। मतलब ये आपको अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है, इसको ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है लॉन्च हुए। आपको ग्लास फ्रंट आपको मिल जाती है, प्लास्टिक बैक आपको मिलने वाली है और प्लास्टिक फ्रेम आपको यहाँ पे मिलने वाला है। दो सिम आप इसके अंदर आप लगा सकते हो। आप आईपीएस डिस्प्ले, एलसीडी डिस्प्ले आपको मिलने वाली है 500 नीट्स के साथ, 6.8 इंच की डिस्प्ले आपको यहाँ पे मिलने वाली है। मीडियाटेक का आपको हीलियो जी एट्टी फाइव आपको मिलने वाला है, बारह एन एम पे बेस होने वाला है। आपका प्रोसेसर अच्छा प्रोसेसर है, आप gaming इसके अंदर कर सकते हो, फ्री फायर, आप पबजी और ये सारी मतलब बैटल ग्राउंड सारे यहाँ पे आप खेल सकते हो, आपको कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाली है। एंड्रॉइड इलेवन आपको मिलता है और high O S seven point six आपको इसके अंदर मिलने वाला है एंड्रॉइड इलेवन के साथ में। आप इसके अंदर माइक्रो एस डी कार्ड लगा सकते हो, डेडिकेटेड स्लॉट है। आप इसके अंदर है ना four sixty four, six sixty four और फोर वन ट्वेंटी एट तक की रैम यहाँ पे आप ले सकते हो। ये आपके ऊपर है, आप कार्ड लगा के भी यहाँ पे स्टोरेज को बढ़ा सकते हो। कैमराज की बात करें तो कैमरा में आपको फोर्टी एट मेगा पिक्सल का मेन कैमरा मिलता है और दो मेगा पिक्सल का आपको यहाँ पे डेप्थ कैमरा यहाँ पे मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी फोटोज़ आपको यहाँ पे निकाल के देगी। Dual L E D flash, H D R panorama जैसे फीचर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं और ten eighty P thirty F P S तक की आप रिकॉर्डिंग यहाँ पे कर सकते हो। सेल्फी में आपको आठ मेगा पिक्सल की सेल्फी मिलने वाली है। इसके अंदर भी आप है ना ten eighty P thirty F P S तक की वीडियो रिकॉर्डिंग आप कर सकते हो। दोनों के अंदर आप टेन एटी पी तक की रिकॉर्डिंग यहाँ पे कर सकते हो। लाउड स्पीकर है, three point five M M jack भी आपको इसके अंदर मिलने वाला है।
ब्लूटूथ, वाईफाई ये सारे आपको लेटेस्ट यहाँ पे मिलने वाले हैं। एनएफसी आपको नहीं मिलने वाला है। फिंगरप्रिंट आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट मिल जाता है, जो आजकल यही आजकल चल रहा है। और पाँच हज़ार एम एच की आपको यहाँ पे बैटरी मिल जाती है, जो फास्ट चार्जिंग को Support करती है थर्टी थ्री वॉट की, जो काफ़ी फास्ट है, आपको अच्छी यहाँ पे मिलने वाली है। तीन कलर आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, आइसलैंड मतलब वाइट आपको मिल जाता है, ब्लैक और वॉयलेट, इस तरीके से आपको यहाँ पे कलर्स यहाँ पे मिल जाते हैं। ये फ़ोन काफ़ी सही फ़ोन यहाँ पे है और साथ ही साथ में आपको ये दस हज़ार के अंदर आपको यहाँ पे मिल जाता है, तो आप इसे बाय करने का भी सोच सकते हैं अगर आपका दस हज़ार का यहाँ पे बजट है। तो अब मैं आपको बात कर लेता हूँ हमारे सेकंड फ़ोन के बारे में। सेकंड फ़ोन है मोटोरोला की तरफ से मोटो ई फोर्टीन आपका ये सेकंड फ़ोन आपको यहाँ पे होने वाला है। इसकी भी डिस्प्ले आपको 6.5 इंच की डिस्प्ले मिलती है, 48 मेगापिक्सल का कैमरा आपको मिलता है और आपको फोर जी बी की रैम यहाँ पे मिल जाती है। और इसके अंदर आपको प्रोसेसर भी अच्छा मिल जाता है, पाँच हज़ार एम एच की आपको यहाँ पे बैटरी यहाँ पे मिलने वाली है, जो काफ़ी सही है। ये फ़ोन भी आपको फोर जी फ़ोन मिलने वाला है, फाइव जी वैसे भी इंडिया में नहीं है। और ये फ़ोन भी आपको 2021 में ही लॉन्च हुआ था अक्टूबर को, तो ये भी हाल ही में लॉन्च हुआ, इतना ये पुराना फ़ोन यहाँ पे नहीं है। आपको ग्लास फ्रंट यहाँ पे मिल जाने वाली है और प्लास्टिक फ्रेम और प्लास्टिक बैक ही आपको यहाँ पे मिलने वाली है। इसके अंदर डुअल सिम यहाँ पे आप लगा सकते हो। और आपको I P S L C D display यहाँ पे मिलने वाली है नाइन्टी हर्ट्ज़ के साथ में। पिछला फ़ोन अगर आप कंपेयर करोगे तो उसके अंदर आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ की डिस्प्ले नहीं मिल रही थी, इसके अंदर आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ की डिस्प्ले मिल रही है, जो मुझे काफ़ी सही लगा। और सिक्स पॉइंट फाइव इंच की आपको डिस्प्ले यहाँ पे साइज़ इसका मिल जाता है। एंड्रॉइड इलेवन आपको मिलने वाला है। चिपसेट सेट आपको यूनिसॉक टी सौ आपको इसके अंदर मिलने वाला है। ऑक्टा कोर प्रोसेसर है वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ पे और जी पी यू आपको माली का जी फिफ्टी टू इसके अंदर आपको मिल जाता है। डेडिकेटेड स्लॉट है, अगर आप इसको स्टोरेज को एक्सपेंड करना चाहो तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। फोर सिक्सटी फोर तक की आप स्टोरेज वगैरह इसमें ले सकते हो। कैमराज की बात करें तो कैमरा में आपको तीन कैमराज यहाँ पे मिल जाते हैं, फोर्टी एट का और दो का और दो के दो, मतलब मैक्रो और डेप्थ इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। फोर्टी एट मेगा पिक्सल अच्छी सेल्फी लेता है और इसके अंदर भी आप ten eighty P thirty F P S तक की रिकॉर्डिंग यहाँ पे कर सकते हो, जो काफ़ी सही रिकॉर्डिंग आपको क्वालिटी दे देती है। सेल्फी की बात करें तो सेल्फी में आपको आठ मेगा पिक्सल की सेल्फी मिलती है और वीडियो रिकॉर्डिंग में ten eighty P thirty F P S तक की आप सेल्फी के अंदर भी यहाँ पे कर सकते हो। Three point five M M jack इसके अंदर भी आपको मिल जाता है। वाईफाई ब्लूटूथ भी आपको इसके अंदर लेटेस्ट यहाँ पे मिल जाते हैं, जो काफ़ी मुझे सही लगा। सेंसर आपको रेयर माउंटेड यहाँ पे मिल जाता है, वो भी ठीक आपको अच्छे से वर्क करके देगा, कोई आपको दिक्कत नहीं होने वाली। और बैटरी आपको पाँच हज़ार एम एच की आपको यहाँ पे बैटरी मिल जाती है, जो काफ़ी सही है। और ग्रे और पिंक यहाँ पे आपको दो कलर्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। ये भी आपको दस हज़ार के अंदर मिल जाता है, इसके अंदर भी आपको कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाली है। इसकी प्राइसिंग भी आपको काफ़ी ठीक यहाँ पे आपको मिल जाती है। अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है तो आप इसे ना रिपेयर भी कर सकते हो। आपको इसके अंदर एंड्रॉयड की एक फ़ील आती है, आप एंड्रॉयड का अगर फील लेना चाहो वो फील आपको यहाँ पर आती है, जो मुझे काफ़ी सही यहाँ पर लगा। अगर आप एंड्रॉयड एक यूज़ करना चाहते हो तो वो काफ़ी सही यहाँ पे लगा। अब हमारी लिस्ट में है तीसरे नंबर पे जो फ़ोन है वो है इन्फिनिक्स की तरफ से नोट इलेवन। ये भी हाल ही में फ़ोन लॉन्च हुआ है। ये 6.7 इंच की डिस्प्ले के साथ 15 मेगापिक्सल के कैमरे के साथ में आता है। फोर सिक्स रैम आप यहाँ पे ले इसके अंदर आपको हीलियो का जी एटी एट यहाँ पे मिल जाता है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है। ये मैंने सबसे लास्ट में रखा है और ये थोड़ा सा मेरे को ज़्यादा इसकी स्पेसिफिकेशन मतलब बैटरीज वगैरह थोड़ी स्पेसिफिकेशन थोड़ी ज़्यादा मेरे को सही लगी।
इसके अंदर भी आपको फोर जी मिल जाता है और ये है ना 2021 में लॉन्च हुआ था नवंबर के अंदर, तो ये भी इतना मतलब हाल ही में लॉन्च हुआ है, इतना ज़्यादा इसको लेट नहीं है। यहाँ पे आपको ग्लास फ्रंट आपको मिल जाती है और डुअल सिम आप इसके अंदर लगा सकते हो। इसके अंदर आपको एमुलेट डिस्प्ले मिलने वाली है, बाकी जो भी फ़ोन थे उनके अंदर आना आपको एमुलेट डिस्प्ले नहीं मिल रही थी, तो इसके अंदर आपको एमुलेट डिस्प्ले यहाँ पे मिलती है। 6.7 इंच की ये डिस्प्ले होने वाली है, काफ़ी बड़ा फ़ोन ये आपको यहाँ पे मिलने वाला है। एंड्रॉइड 11 आपको इसके अंदर मिल जाता है एक्स ओ एस टेन के साथ में। मीडिया टेक का हीलियो जी डबल एट आपको इसके अंदर मिल जाता है, बारह एन एम पे ये बेस होने वाला है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर ये आपको मिलता है। माइक्रो एस डी कार्ड का डेडिकेटेड स्लॉट आपको मिल जाता है। और स्टोरेज टाइप आप four sixty four, four one twenty eight और सिक्स वन ट्वेंटी एट टाइप से आप ले सकते हो। कैमराज की बात करें तो कैमरा आपको 12 मेगापिक्सल का मिल जाता है और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ आपको इसके अंदर यहाँ पे मिलने वाला है। और आप इसके अंदर वीडियो रिकॉर्डिंग है ना फोर के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो थर्टी एफ पी एस के साथ में, तो ये मुझे काफ़ी सही यहाँ पे लगा। और सेल्फी आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है, सेल्फी के अंदर आप ten eighty P thirty F P S तक यहाँ पे रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और इसके अंदर आप स्पीकर भी आपको काफ़ी लाउड यहाँ पे मिलने वाला है, डुअल स्पीकर्स आपको इसके अंदर मिलने वाले हैं, मतलब स्टीरियो स्पीकर्स हैं जो काफ़ी लाउड है। Three point five M jack भी आपको यहाँ पे मिल जाता है और आपको ब्लूटूथ, वाईफाई, जीपीएस वाले सारे लेटेस्ट फीचर यहाँ पे मिल जाते हैं। एनएफसी भी मिल जाता है, लेकिन वो मार्केट के ऊपर डिपेंड होता है, वो इंडिया में है कि नहीं वो वो देखना आपको पड़ेगा। फिंगरप्रिंट आपको मिल जाता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट आपको यहाँ पे मिल जाता है और सारे कंपास, प्रोमैक्स थ्री, ये सारे सेंसर्स भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, जो काफ़ी मुझे सही लगा। और बैटरी की बात करें तो बैटरी में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है, जो थर्टी थ्री वॉट की फास्ट चार्जिंग को Support करती है। ये भी काफ़ी सही चीज़ मेरे को यहाँ पे लगी। कलर्स आपको तीन कलर यहाँ पे मिलने वाले हैं, आपको एक वाइट, ग्रीन और ब्लैक, इस, इस तरह से आपको तीन कलर्स यहाँ पे मिलने वाले हैं, जो मुझे काफ़ी सही यहाँ पे लगे। और आप इसे ना ऑफ़र वगैरह में लेते हो ना, अगर आप डिस्काउंट वगैरह आपको अगर कोई चल रहा है दीपावली वगैरह का, और भी अगर कोई ऑफर चल रहा है, आपके पास कोई कार्ड वगैरह है, तो ये आपको दस हज़ार के अंदर आपको ये फ़ोन मिल जाएगा, जो काफ़ी मुझे सही लगा। सबसे बेस्ट मैं ये कहूँगा मेरे हिसाब से आपको यही लेना चाहिए। इसके अंदर प्रोसेसर, कैमराज वगैरह आपको सही मिल जाते हैं इन्फिनिक्स के वाले में, उनके अंदर ठीक मिलते हैं, लेकिन है ना अगर आपके ऊपर भी डिपेंड है आप कौन सा यहाँ पर लेना चाहते हो, वो आपके ऊपर भी डिपेंड है। बाकी अगर आपको बिल्कुल ही एंड्रॉयड वाली फील लेनी है तो आप मोटो का ले सकते हो, लेकिन आपको थोड़ा बहुत स्पेसिफिकेशन के ऊपर देना जाना है ऑन पेपर। इसका डिज़ाइन भी आपको थोड़ा अलग यहाँ पे आपको डिज़ाइन भी इसका मिल जाता है, जो मुझे ठीक लगा, इतना बेकार ये फ़ोन नहीं है, आपको डिज़ाइन भी अच्छा यहाँ पे मिल जाता है। जो इन्फिनिक्स का है ना, इसका डिज़ाइन अच्छा है, तो आप इनमें कोई सा भी ले सकते हो, सारे आपको दस हज़ार के अंदर मिलते हैं। और अगर आप ऑफर वगैरह ले लोगे तो वो और भी नीचे उनकी प्राइसिंग चली जाएगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो चैनल को Subscribe करना, और अगर आपका दोस्त आपसे सजेशन मांग रहा है नए फ़ोन का दस हज़ार के अंदर, तो आप उसे ये वीडियो Share भी कर सकते हो। तो थैंक यू वेरी मच.